नमस्ते, kitchenking चैनल में आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में बनाने वाले हैं भरवा करेले। करेले हमने घर पे ही लगाए हुए थे, आज हम वही वाले करेले तोड़ेंगे और उन्हें बनाएंगे और आपके साथ रेसिपी शेयर करेंगे। बहुत ही इजी बनेंगे और बहुत ही टेस्टी बनते हैं। हमने घर पे ही लगा रखे थे तो ये बिल्कुल ही बिना स्प्रे वगैरह के हैं, बिना ही कोई जो पेस्टिसाइड्स वगैरह यूज़ होते हैं वो हमने बिल्कुल भी यूज़ नहीं करे हैं। ऑर्गेनिक करेले हैं। करेले जो हमने लगाए हैं वो छोटे साइज़ वाले हैं, तो हम वो वाले भर के आपको बताएंगे कि कैसे बनते हैं। अगर आपके पास लंबे वाले करेले हो तो आप वो भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे भी आपको लगे आप वैसे यूज़ करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर करेलों को ऊपर से थोड़ा-थोड़ा सा छील लिया था और उसके बाद मैंने इसमें लगा दिया था नमक, ताकि इसका जो कड़वापन है वो निकल जाए। आप 10 से 12 मिनट इन्हें ऐसे नमक लगा के छोड़ दें। बिल्कुल इजी तरीके से मैं आपको करेले बनाना सिखाऊंगी। तो हम पहले क्या करेंगे, हम करेंगे करेलों को फ्राई। फ्राई हम इन्हें 90% तक कर लेंगे और 10% हम इन्हें ऐसे ही छोड़ देंगे, जो कि मैं आपको बाद में बताऊंगी कि हम उसको कैसे पकाएंगे। एकदम अच्छे से हम कर लेंगे इनको फ्राई बिना मसाला डाले, क्योंकि अगर हम मसाला डालकर इन्हें फ्राई करते हैं तो आपको प्रॉब्लम आती होगी कि आपका जो मसाला है वो सारा का सारा बाहर ऑयल में फैल जाता होगा और करेले बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनते होंगे, बहुत ज़्यादा तेल उनमें लग जाता है। हम बिल्कुल कम तेल में बनाएंगे और आपको बहुत ही अच्छे करेले आपके बन के रेडी होंगे। आप रेसिपी को ज़रूर फॉलो करें। ये देखिए करेले हमारे ऑलमोस्ट 90 टू 80% पक चुके हैं। अब हम इन्हें निकालेंगे बाहर। बाहर हम इनको निकालने के बाद मैं आपको आगे का प्रोसेस बताऊंगी कि हम क्या करेंगे। एकदम अच्छे से आप इन्हें निकाल लें बाहर और जो एक्स्ट्रा ऑयल होगा, यानी कि जो मैंने करेले तले हैं उसमें मैंने थोड़ा सा ज़्यादा तेल यूज़ किया है, और उसके बाद हम एक्स्ट्रा वाला जो ऑयल है वो हम बाहर निकाल देंगे। और आप कोई भी सब्ज़ी में इसका जो ऑयल है वो आप यूज़ करें, उसका आप तड़का लगाएं तो उसमें भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है करेलों का। हम लोग ज़्यादातर इस ऑयल को दाल बनाने में यूज़ करते हैं, जो कि हम पीली दाल बनाते हैं, वो आप इस तेल से बनाएं, इस ऑयल से बनाएं, वो बहुत ही टेस्टी बनती है। तो चलिए अब हम करेले के अंदर वाला मसाला है वो रेडी करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर तड़के में ज़ीरा डाला है एक्स्ट्रा ऑयल बाहर निकालने के बाद, और मैंने 4 से 5 यहाँ पर प्याज और उसमें 4 से 5 हरी मिर्ची ऐड करी थी, यानी कि मैंने उन्हें ग्राइंडर में एकदम अच्छे से पीस लिया था, जो कि हम डेली सब्जियों के लिए यूज़ करते हैं हैंड ग्राइंडर, मैंने उसी में ही उसे पीसा था। एकदम अच्छे से हम मसाला भून लेंगे और उसके बाद मैंने इसमें ऐड किया है नमक। आप अपनी पसंद के अनुसार इसमें नमक ऐड करें। हल्दी पाउडर ऐड करें। हल्दी पाउडर ऐड करने के बाद आप इसमें ऐड करें garam masala. अगर आप और मसाले यूज़ करते हैं अपनी सब्जियों में डेली में तो आप वो वाले मसाले भी इसमें आप यूज़ कर सकते हैं।
मसालों को हम एक से दो मिनट एकदम अच्छे से पकाएंगे और उसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे टमाटर। अगर आप चाहें तो आप टमाटर को पीस कर या फिर छोटा-छोटा काट कर आप इसमें ऐड करें। टमाटर ऐड करने के बाद हम इसे पाँच से छः मिनट एकदम अच्छे से पकाएंगे। मैंने यहाँ पर जो टमाटर यूज़ किए हैं वो मैंने बिल्कुल छोटे-छोटे काट कर यूज़ किए हैं। अगर आप चाहें तो आप इन्हें ग्राइंडर में मिक्स कर कर यानी कि ग्राइंड कर कर भी यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपका मन हो आप वैसे इसे यूज़ कर लें। एकदम अच्छे से हमने यहाँ पर टमाटर को भून लिया है और उसके बाद हमारा जो मसाला है वो एकदम अच्छे से रेडी है। ये वही नॉर्मल मसाला है जो आप सब्जियों के लिए यूज़ करते हैं, तो आप वही वाला मसाला यूज़ करें। तो चलिए अब आती है हमारी मेन ट्रिक। हम यहाँ पर बिल्कुल थोड़ा सा यानी दो से चार चम्मच हम ऑयल कढ़ाई में, वही सेम वाली कढ़ाई में डालेंगे और जो हमने दस परसेंट जो करेले छोड़े थे हमारे पकने के लिए उनमें हम मसाला भरेंगे और हम डाल देंगे उन्हें कढ़ाई के अंदर। ऐसे ही आप सारे करेले भरकर कढ़ाई के अंदर डाल दें। यहाँ पर मैंने जो करेले लिए थे तो वो छोटे हैं, तो मैं छोटे-छोटे करेले भरकर डाल रही हूँ। अगर आपके पास लंबे वाले करेले हैं तो उसमें भी आप सेम प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं। एकदम अच्छे से हमारे करेले रेडी हो जाएंगे बिना हमारा मसाला बाहर निकले करेलों से, और ज़्यादा तेल भी इसमें नहीं लगता है, बहुत ही हेल्दी होते हैं। आप घर पे बनाएं और हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसी बनी है। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आए रेसिपी बनाने में तो आप हमें ज़रूर कमेंट बॉक्स में लिखें, तो हम आपको उसका रिप्लाई ज़रूर करेंगे। अगर आपने यहाँ तक वीडियो देखा है तो आप प्लीज़ चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कर दें और हमारी एक छोटी सी फैमिली में आप इंक्लूड हों। पूरा वीडियो देखने के लिए थैंक यू सो मच.